Haryana स्टाफ सिलेक्शन यानी HSSC की आने वाली परीक्षाओं को लेकर बड़ी खबर आ रही है। ग्राम सचिव, Haryana police, patwari, canal patwari, lab attendant, staff nurse आदि जो होने वाले एग्ज़ाम हैं भविष्य में या सीईटी से के तहत जो ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्तियां होनी है तो उनके एग्ज़ाम्स को लेकर बड़ी अपडेट आ रही है। अगर आप जानना चाहते हैं इनके बारे में तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना digital free shiksha के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, हरियाणा का एकमात्र विश्वसनीय चैनल जिसके ऊपर हरियाणा की सभी प्रकार की भर्तियों से रिलेटेड जानकारी रेगुलर प्रोवाइड करवाई जाती है। इसलिए अगर आप भी बेरोजगारी के दौर से गुजर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच सके। और अगर आप हरियाणा के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो Dhurina ऐप लेकर आया है आपके लिए महा ऑफर। साथियों, ये ऑफर 16 अप्रैल रात 12 बजे तक लागू रहेगा। प्रदीप सर और उनकी टीम के द्वारा इस ऐप के ऊपर अच्छी तैयारी करवाई जाती है। इसके अलावा SSC GD maths के लिए Parveen Kataria sir का कोर्स भी उपलब्ध है Dhurina ऐप के ऊपर। साथियों, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, ऐप के ऊपर जाकर और आप सभी कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। चलिए साथियों, HSSC exam की बड़ी खबर की बात करें तो कल हरियाणा सरकार ने एक नोटिस जारी किया था कोविड नाइन्टीन की जो गाइडलाइन जारी की गई थी, उसके तहत हरियाणा में रात 9 बजे से और सुबह 5 बजे तक जो लॉकडाउन है वो लगा दिया गया है। कोरोना के जिस हिसाब से केस बढ़ रहे हैं उनको देखते हुए सरकार ने ये लॉकडाउन लगाया है। इससे पहले वैसे सरकार बोल रही थी कि हरियाणा में लॉकडाउन नहीं लगेगा, लेकिन अब जिस हिसाब से केस बढ़ रहे हैं उनको देखते हुए लॉकडाउन लगा दिया गया है। अब बात करते हैं HSSC exam की कि कब होंगे। साथियों, एचपीएससी ने एग्ज़ाम डेट जारी की थी 23, 24 और 25 अप्रैल को एग्ज़ाम करवाने की, और उन एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड कल जारी कर दिए हैं। इसकी जानकारी भी हमने सबसे पहले प्रोवाइड करवाई थी। ये दोनों वीडियो इन्हीं भर्तियों के हैं। टोटल 8 भर्तियां हैं जिनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं और इनका एग्ज़ाम समय पर होगा। इसलिए साथियों, अगर एचपीएससी एग्ज़ाम करवा सकती है तो HSSC भी एग्ज़ाम करवा सकती है। और अगर HSSC चाहे तो पिछली बार जब कोरोना काल चल रहा था तो उस समय साथियों पीटीआई भर्ती का एग्ज़ाम भी लिया गया था। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि जो लॉकडाउन लग गया है उसके तहत आपकी परीक्षा नहीं हो सकती। हाँ, ये ज़रूर है साथियों कि अगर कोरोना केस बढ़ते हैं तो एग्ज़ाम होने के इन महीनों में चांस कम हो जाते हैं, लेकिन आप मोटिवेट रहिए और अपनी तैयारी रखें। और रही बात HSSC CET की, तो साथियों सीईटी के रजिस्ट्रेशन ही 31 मई तक होने हैं और मुख्यमंत्री जी ने 31 मई के बाद जून या जुलाई में एग्ज़ाम होने की बात कही थी। और बात करें हरियाणा पुलिस और ग्राम सचिव भर्ती की, तो साथियों इनमें ज़्यादा कैंडिडेट हैं। हो सकता है बड़ी भर्तियों का एग्ज़ाम अब ना हो, उससे पहले स्टाफ नर्स वगैरह का एग्ज़ाम करवा लिया जाए, क्योंकि इनमें कम कैंडिडेटों को एग्ज़ाम देना है।
अगर कोरोना वायरस के केस इतने नहीं बढ़ते तो सबसे पहले हरियाणा पुलिस का एग्जाम होने वाला था, लेकिन अब अगर HSSC चाहे तो स्टाफ नर्स, लैब अटेंडेंट और इन छोटी भर्तियों के एग्जाम करवा सकती है, बल्कि बड़ी भर्तियों के एग्जाम एक दो महीने या तीन महीने लेट होने के चांस बन रहे हैं। लेकिन आप अपनी पढ़ाई जारी रखें। आपको हमारा ये अपडेट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।